आपका इस YouTube channel पर। और आज देखेंगे हम जो आरआरबी के अंदर, जो भोपाल के अंदर जो पूछे गए थे 1995 के अंदर जो क्वेश्चंस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बार-बार आपके पेपर में आते हैं, रेलवे के एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दो, और जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक कर दो और दबा के शेयर कर दो। तो स्टार्ट करते हैं आज नए सेक्शन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन, जो 1556 में पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी वह अकबर और हेमू के बीच हुई थी। और जो पानीपत का प्रथम युद्ध था वह 21 अप्रैल, अप्रैल 1526 में हुआ था। आप सभी याद रखेंगे कि 21 अप्रैल 1526 के अंदर ये युद्ध हुआ था। और किन किन के बीच हुआ था? बाबर, बाबर और लोधी वंश के बीच में हुआ था, लोधी वंश के बीच में हुआ था। और जो तृतीय युद्ध था, तृतीय युद्ध, तृतीय युद्ध था वह 14 जनवरी 1761 में हुआ था। यह भी बात आप याद रखेंगे। और किन किन के बीच हुआ था? यह, यह अहमद, अहमद शाह अब्दाली और मराठा सेनापति सदाशिव राव के बीच में हुआ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जो सा-, मानसरोवर साबर, अ, सा-, मानसरोवर झील तिब्बत में स्थित है, जो कैलाश पर्वत से, अ, जिसकी सैतालीस पॉइंट, सैतालीस पॉइंट सिक्स किलोमीटर, तो कैलाश पर्वत है वहाँ से उसकी, इसकी दूरी इतनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। जो विजयनगर तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है, बहमनी राजाओं की राजधानी बनी थी। यह भी बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होगा जो आपके बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है और आप इसको याद करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तड़ित विसर्जन, जो तड़ित विद्युत होती है उसे विसर्जन के द्वारा उत्पन्न किया जा सकता, किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट क्वेश्चन, जो रे, रेबीज नामक रोग है वह विषाणुओं द्वारा होता है। रेबीज नामक रोग विषाणु अर्थात वायरस द्वारा होता है और ये किसके कारण होता है? ये कुत्ते के काटने के कारण होता है। और इसके लक्षण लक्षण का पता कब कब तक चलता है? एक से डेढ़ महीने के अंदर इस, एक से तीन महीने के अंदर इसका पता लगता है, इसके लक्षण का पता लगता है। और लगभग पंद्रह दिन के पहले इसका जो एंटीडोट लेना होता है, जो इंजेक्शन होते हैं जो कुत्ते के काटने के कारण जहाँ पे इंजेक्शन लगते हैं, तो वो पंद्रह दिन के अंदर लेना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव का सामान्य जो मानव का सामान्य रक्त दाब है वह 120 बटा अस्सी एम एम है। यह क्वेश्चन पहले भी आया था कि जो 180 प्रेशर है वो कहाँ पे बहता है और जो 80 है निम्न दाब का होता है। जो उच्च दाब का होगा वो 120 होगा और निम्न दाब का 80 होगा। तो जो उच्च दाब का होगा वह धमनियों में बहेगा और जो निम्न दाब का होगा वह शिराओं में बहेगा। जो अशुद्ध रक्त होता है वो जो बॉडी से खून को हृदय तक ले जाते हैं वह कम प्रेशर पर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शहद मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट का शहद मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट होता है। जो शहद होता है वो मुख्य रूप से कार्बोहाइड्रेट होता है। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो संविधान संविधान के अनुच्छेद वन में जो सॉरी संविधान के अनुच्छेद वन में राज्य संघ को रखा गया है। जो भारत का संविधान है उसमें जो अनुच्छेद वन है उसमें भारत को संघ राज्य को रखा गया है। यह भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्टोरिया प्रपात जैम्बेजी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरे का हीरे की चमक का कारण पूर्ण आंतरिक परावर्तन है। यह भी एलपी में बार बार पूछा जाता है और आप बार बार इसको गलत करके आते हो, तो आज ही इसको याद कर लो कि जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन है वह हीरे के अंदर और जो ऑप्टिकल फाइबर्स आती है उसमें भी यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ही जो अपने नेट चलता है। जो 90 जो 90 डिग्री होने के बाद यह परावर्तित ना होकर वह अपने ही मार्ग में विचलित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो रजिया सुल्तान थी, रजिया सुल्तान इल्तुतमिश, रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यह भी बार बार इंपॉर्टेंट है, जो बार बार आपके आरआरबी और जेई Loco pilot अर्थात असिस्टेंट Loco pilot, तो इनमें पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में स्वर्ण मुद्रिकाएं यूनानियों ने चलाई, कुछ सॉरी कुषाणों ने चलाई। जो सर्वप्रथम सोने के शुद्ध जो शुद्ध थे वह कुषाणों ने चलाई थी, और जो सिक्के थे सॉरी मुद्राएं, जो मुद्राएं हैं वह यूनानियों ने चलाई थी। ये क्वेश्चन हम पढ़ चुके और पिछली बार यूनान यूनान थे, तो अब अब की बार कुषाण है जो शुद्ध सोने के सिक्के चलाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण नाभिकीय नाभिकीय सूर्य का मुख्य कारण नाभिकीय संलयन है। याद रखना ये सूर्य का नाभिकीय संलयन होगा और जो परमाणु होगा, परमाणु बम होगा, उसका नाभिकीय विखंडन होगा। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद कर लिया करो। और अगर वीडियो आप अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आता और याद नहीं होते, आप इस वीडियो को एक से दो बार देखो, आपको क्वेश्चन जो क्वेश्चन है आपको याद हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो सिख गुरु गुरु अंगदेव, सिख गुरु गुरु अंगदेव के गुरु नानक की जीवनी लिखी थी। सिख गुरु गुरु अंगदेव ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो रोम शहर है, यह भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। रोम शहर शहर टाइबर नदी के किनारे बसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो राज्यसभा राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक चौदह दिन में लौटा दिया जाना चाहिए। यह दोनों क्वेश्चन एक ही है, चौदह दिन में लौटा दिया जाना चाहिए। तो आपको जो क्वेश्चन होगा, राज्यसभा द्वारा धन विधेयक को चौदह दिनों में लौटा दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भी क्वेश्चन बार बार आपके एग्जाम में पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो चोल राजाओं की राजधानी तंजोर थी। तो इसी के साथ हम इस क्वेश्चन को समाप्त करते हैं और आपके लिए नए सेक्शन के साथ जल्द से जल्द लौटेंगे। धन्यवाद, जय हिंद। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दो और अपने दोस्तों में शेयर कर दो। जय हिंद, जय भारत।